नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? फॉरेन ट्रेड चैप्टर में bankingawareness, इसमें चैप्टर में हमने लगभग सारा कवर कर लिया था। इसमें दो तीन पॉइंट बाकी हैं। आज जो टॉपिक है वो है कंप्रेसिबिलिटी ऑफ अकाउंट्स। ये क्या होता है इसके बारे में हम पढ़ेंगे। इसको पढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमने बैलेंस ऑफ पेमेंट कवर कर लिया है। इसमें सारी बैलेंस ऑफ पेमेंट के बारे में सारी बात होगी। ये अगर आपने वीडियो नहीं देखी इसके बारे में तो आप ये देख लें, मैंने भी डाल रखी है, बाकी जो और यूट्यूब चैनल है वहाँ पे भी है, तो वहाँ से भी आप देख लें, आपको एक आइडिया हो जाएगा बैलेंस ऑफ पेमेंट में क्या होता है। बैलेंस ऑफ पेमेंट में वैसे क्या होता है, दो अकाउंट होते हैं, कैपिटल अकाउंट और करंट अकाउंट। इन दोनों में क्या होता है कि जो भी डाटा, जो भी डाटा मतलब भाई करंट अकाउंट में जो भी हम एक्सपोर्ट इंपोर्ट कर रहे हैं, सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं, इनकम ट्रांसफ़र, ये सब, इन सब के बारे में जो भी डिटेल होती है, जो भी ट्रांजैक्शन होती है, वो लिखी जाती है किसमें, करंट अकाउंट में। कैपिटल अकाउंट में क्या होती है, जो भी इन्वेस्टमेंट्स होती हैं, सोवरन लोन होते हैं, कमर्शियल लोन होते हैं, इन सब के बारे में लिखा जाता है किसमें, कैपिटल अकाउंट में। अब बैलेंस ऑफ पेमेंट में हमने पढ़ लिया था, इन सबको एक एक करके पढ़ा था। भाई जो इन्वेस्टमेंट थी इसमें क्या था, एफडीआई था, एफआईआई था, ठीक है, और यहाँ पे था एफआईआई। अब ये जो Convertibility of accounts क्या है, इन दोनों में, इन दोनों अकाउंट से जो भी पैसा आ रहा है, जो भी करेंसी हमारे इंडिया में आ रही है, उसको चेंज करना हमारे देश की करेंसी में, वो है जी compressibility of account. In simple language में ये कह सकते हैं कि बाहर की करेंसी जो हमारे इंडिया में आ रही है, जो बाहर से लोग, अ, भाई पैसा कमा के भेज रहे हैं, बाहर से कोई इन्वेस्टमेंट आ रही है, वो पैसा आ रहा है, तो उस पैसे को चेंज करना हमारी करेंसी में, इंडियन करेंसी में, वो है जी कंप्रेसिबिलिटी ऑफ अकाउंट्स। अब हम थोड़ा सा अलग-अलग पॉइंट को करके पढ़ते हैं। कैपिटल अकाउंट में क्या होता है, flow of currency. Flow of currency भाई देख लिया आपने किस किस तरह से होता है। भाई इन्वेस्टमेंट आती है हमारे, ठीक है, एफडीआई और एफआईआई के थ्रू सोवरन लोन्स होते हैं, कमर्शियल लोन होते हैं। इसमें जो भी ट्रांजैक्शन होती है, जो भी बाहर की करेंसी आती है, मैक्सिमम तो डॉलर ही होती है। अच्छा, वो जो आती है हम उसको चेंज नहीं करते हैं, हम उसको एज ए रिजर्व रखते हैं। जैसे आपने सुना होगा, अभी आजकल तो ये चीज़ काफ़ी सुनी होगी आप, आरबीआई के रिजर्व्स हैं वो अच्छे खासे हैं, 500 बिलियन हैं और 550 बिलियन है, इसी के आसपास वो झूलते रहते हैं। तो ये जो पैसे ये कहाँ से आते हैं भाई? ये जो कैपिटल अकाउंट के थ्रू जो भी पैसा आता है, जो भी इन्वेस्टमेंट आती है, हम जो उस पैसे को चेंज नहीं करते हैं, एज ए रिजर्व रख लेते हैं। सिंपल सी बात है, जो भी लोन के रूप में हमारे पास पैसा आया, इन्वेस्टमेंट के थ्रू जो भी पैसा आया, वो करेंसी को हम चेंज नहीं करते हैं। बहुत सारे पर्पज होते हैं, हम उनको यूँ का यूँ रख लेते हैं उस पैसे को, क्योंकि हमें वो बाद में वापस भी तो करना है ना, तो हम हमारे रिजर्व्स हैं उनको बढ़ा लेते हैं। सारी, अ, जो करेंसी आती है, जो भी पैसा आता है इस कैपिटल अकाउंट के थ्रू, हम उसको चेंज नहीं करते हैं। जो जो चेंज करने के होते हैं कुछ कुछ वो चेंज कर लेते हैं, बाकी हम हमारे रिजर्व में इसको रख लेते हैं। मतलब यहाँ पे बात ये हुई कि जो हम कंप्लीटली एक्सचेंज नहीं करते हैं, जो भी बाहर के देश की, बाहर की कंट्री की जो भी मुद्रा आई है एज ए इन्वेस्टमेंट पर्पज या लोन के पर्पज से, हम उसको कंप्लीटली कन्वर्ट नहीं करते हैं, हम उसको करते हैं पार्शियल कन्वर्ट, तो इसको हम बोलेंगे पार्शियल कन्वर्टेबल। सेकंड नंबर पे आता है ये करंट अकाउंट में। करंट अकाउंट में क्या है, एक्सपोर्ट हम करते हैं, एक्सपोर्ट करते हैं तो बाहर की कंट्री में सामान भेजेंगे तो पैसा देगी बाहर की कंट्री, तो जो हमारे एक्सपोर्टर्स हैं उनको पैसा आएगा डॉलर में या कोई और करेंसी में, जिस जिस भी कंट्री को वो अपना पैसा भेज रहे हैं। अब ये क्या करते हैं एक्सपोर्टर्स, उस डॉलर को इंडियन मार्केट में थोड़ी चलाएंगे, नहीं, तो वहाँ पे क्या है, ये कन्वर्ट करते हैं उस करेंसी को इंडियन रुपीज़ में, है ना। तो इसको इस पार्ट में करंट अकाउंट में हम जो भी यहाँ पे जो भी पैसा आ रहा है, जो भी बाहर की मुद्रा आ रही है, उसको फुली कन्वर्ट कर लेते हैं इंडियन रुपीज़ में, तो इसको हम बोलेंगे फुली कन्वर्टेबल। आपको इन दोनों पॉइंट से, कैपिटल अकाउंट और करंट अकाउंट से पता चल गया कि Convertibility of accounts में क्या होता है। देखो, जो आप सुनते हो बात हमारे रिजर्व्स बढ़ रहे हैं, वो इस साइड से तो बढ़ते ही बढ़ते हैं, ठीक है, क्योंकि हम बाहर से पैसा मंगवाते हैं तो उस करेंसी को चेंज नहीं करते हैं, हमारे रुपए में एज ए रिजर्व रख लेते हैं, क्योंकि हमें वो वापस पैसा करना होता है, एज ए लोन लिया है तो लोन के पर्पज से, ठीक है जी। या फिर एफडीआई और एफआई के थ्रू पैसा आता है, वो आपको पता है इन दोनों में कैसे पैसा आता है और कैसे उनको वापस किया जाता है। लेकिन जब यहाँ पे करंट अकाउंट में एक्सपोर्ट्स जब हम बढ़ाते हैं, हमारे हमारे जो एक्सपोर्टर्स हैं वो सामान भेजते हैं, तो वो क्या करते हैं भैया, उनको रुपी में काम करना होता है इंडियन मार्केट में, तो डॉलर में थोड़ी ना या कोई और करेंसी में थोड़ी ना, तो वो क्या करते हैं, उस पैसे को फुली कन्वर्ट करवाते हैं रुपी में, उस जो वो जो पैसा आ रहा है उसको उस करेंसी को चेंज करवाते हैं रुपी में। लेकिन यहाँ पे आपने देखा होगा ना कि हमारे एक्सपोर्ट्स बढ़ रहे हैं तो बाहर की कंट्री से पैसा आएगा, हमारे रिजर्व्स बढ़ेंगे। बात यहाँ से भी इंडियन गवर्नमेंट का वो भाई अपना स्टैंड होता है, वो यहाँ से अगर पैसा चेंज ना करे, कुछ ऐसे आइटम्स होते हैं डिफेंस के, तो वो उसमें क्या होगा, वो रिजर्व्स ही तो बढ़ेंगे ना हमारे। तो होप आपको इन दोनों के बारे में मैंने एग्जाम्पल दे के बताया Convertibility of accounts क्या होता है। होप आपको ये ठीक लगा होगा, होप आपको समझ में आया होगा, बेसिक सी तो अंडरस्टैंडिंग हो गई होगी। Thank you for watching this video. Video आपको ठीक लगी तो लाइक करना, चैनल पे नए हो तो भाई सब्सक्राइब करना।